सावन के शुरू होते ही शिवालयों में शिव भक्तों की भीड़ उमड़ने लगी है। सावन के पहले सोमवार को मथुरा के प्रसिद्ध गलतेश्वर मंदिर पर भगवान शंकर की पूजा करने के लिए भक्तों का सुबह से ही तांता लगा हुआ है।
जल चढ़ाकर पूजा करते ये सभी लोग शंकर भगवान के भक्त हैं और आज सावन के पहले सोमवार को पूजा करके मना रहे हैं अपने भोलेनाथ को। कहा जाता है कि यहाँ पूजा करने से सभी पापों से मुक्ति मिलती है और सभी मनोकामनाएं पूर्ण होती हैं। गलतेश्वर मंदिर की मान्यता के बारे में कहा जाता है कि ये भगवान शिव का प्राचीन मंदिर है और जब भगवान श्री राम के भाई शत्रुघ्न ने लवणासुर का वध किया था तभी से ये मंदिर स्थापित है। कहा जाता है कि मथुरा शहर में भगवान शिव जी के 4 प्रमुख मंदिर हैं, जिसमें गलतेश्वर महादेव का मंदिर भी प्रमुख है। मान्यता है कि मथुरा शहर के रक्षक भगवान शिव ही हैं।
मंदिर की मान्यता यह है, यहाँ 41 दिन का दीपक अगर जो भक्त जलाएं उसकी मनोकामनाएं पूरी होती हैं। यहाँ माँ शंकर जी के सीधे हाथ पर विराजमान है, ये यहाँ खासियत है। और आज सावन का सोमवार है, भक्त लोग अपना जो उन्होंने बोल रखा है, किसी ने शादी के लिए बोल रखा है, किसी ने अन्य चीज़ के बोल रखा है, किसी कोई काल सर्प दोष की पूजा कर रहा है तो कोई अपनी इच्छा अनुसार पंचामृत से सेवा कर रहा है। तो बहुत से भक्तों का आना जाना हो रहा है।
यहाँ पर जो भी भक्त आता है सबकी मान्यता पूरी होती है और जैसे भी सच्चे भाव से जो प्रार्थना करता है उसकी वो एकदम भगवान सबकी सुनता है और ऐसा हमको बहुत विश्वास है गलतेश्वर भगवान पर।
हम तो यहाँ 12 साल से 15 साल से देख रहे हैं, आ रहे हैं। इतनी सिद्धपीठ है ये कि मतलब यहाँ पर जो भी कुछ मांगो वो पूरा होता है। अगर तुम्हारी ट्रेन, कोई भक्त आता है और यहाँ कहता है कि हम लेट हो रहे हैं, हमारी ट्रेन रुक जाएगी, और ट्रेन भक्त के लिए इतनी शक्ति है यहाँ पर। हमने आजमाया है, ये सारी बातें आजमाई हैं। बहुत ही सिद्धपीठ है, हर इच्छा पूरी होती है।
भावना ठाकुर जी की बस आस्था लगी हुई है, जो हो जाए ठाकुर जी के
आज सावन का पहला सोमवार है, किस तरह से पूजा की है?
पूजा बहुत बढ़िया की, अच्छी की, और अंदर जाके की जल चढ़ाया, वो फूल फूल सब धतूरा वगैरह, बेल पत्ते वगैरह जो है, माला वगैरह, पूजा बढ़िया बढ़िया।
पूरी आस्था के साथ पूजा की।
काफ़ी प्राचीन मंदिर है और दोनों प्रतिमाओं की उत्पत्ति यहीं से है। और जैसी बाहर प्रतिमाएं दिख रही हैं वैसे अंदर पाषाण की प्रतिमाएं हैं। उनकी सेफ्टी के लिए कवर चढ़ाया हुआ है। मान्यता ये है कि यहाँ भी पूजा करने भक्त लोग आते हैं, उनकी भगवान मनोकामना पूरी करते हैं। दीपक जलाने से या दर्शन करने से या जल चढ़ाने से, जैसी भी जो मान्यता धारण कर ले।